Hi there guys, this is Elif and welcome to my channel Fashion Reviews and Vlogs. So so, आज की रिव्यू वीडियो में हम करने वाले हैं रिव्यू glutathione और विटामिन सी का। इसका रिव्यू वीडियो मैं पहले भी कर चुकी हूँ, लेकिन आप लोगों ने बहुत सारे सवाल किए थे इसके बारे में। मैं सोचा कि मैं इसका रिव्यू वीडियो अगेन करूँ और आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन बताऊँ, लाइक मेरा एक्सपीरियंस वगैरह, और आप लोगों के सवालों के जवाब भी दे दूँ। सो, या आज की रिव्यू वीडियो में हम करेंगे रिव्यू इन tablets का। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले। सबसे पहले मैं अपना एक्सपीरियंस बताना चाहती हूँ आपको। लाइक मैंने जो है मैंने न्यूट्रीफैक्टर वालों की वेबसाइट से मंगवाई थी ऑनलाइन, और ये मैंने बहुत ज़्यादा मंगवाई थी, लाइक छः सात मंथ का कोर्स था इनका पूरा। सो I thought कि ये बहुत ही अच्छी होंगी क्योंकि मैंने Memoona muslima के रिव्यूज़ देखे और दूसरे और यूट्यूबर्स के रिव्यूज़ देखे, जिसके बाद मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इसे बाय करूं और ये tablets बहुत ही अच्छी होंगी, लाइक मैंने वाइट हो जाऊंगी। तो मैंने उनकी रिकमेंडेशन पर ये tablets मंगवाई और मैंने इन इन पर काफ़ी ज़्यादा ख़र्च भी कर लिया, लाइक ट्वेंटी से ट्वेंटी टू थाउजेंड तक मैंने इन पर ख़र्च कर लिया। जब मैंने इन्हें लेना स्टार्ट किया तो ये वाली जो tablets थी, जब मैं इन्हें कंटिन्यूसली ले रही थी तो मेरा कलर जो है डार्क होता जा रहा था। तो I thought ये tablets की वजह से ना हो, और तब थी गर्मियाँ, सो I thought कि ये शायद गर्मी की वजह से हो रहा हो मेरा कलर डार्क। तो मैंने सन ब्लॉक लगाना स्टार्ट किया और प्रॉपर डाइट लेनी स्टार्ट की और मैंने इन tablets को भी लेना स्टार्ट किया। तो मैं इन्हें इन tablets को लेती थी एक सुबह में और एक शाम में। gluta fair की भी एक टेबलेट लेती थी और न्यूट्रा सी की भी एक टेबलेट लेती थी, लेकिन अगेन मेरा कलर और डार्क होता जा रहा था। सो मैंने न्यूट्रीफैक्टर वालों को टेक्स्ट किया और मैंने उन्हें बताया कि मेरा कलर और डार्क होता जा रहा है, लेकिन उन्होंने कहा कि आपकी डाइट ठीक नहीं होगी या फिर ये tablets जो हैं आहिस्ता आहिस्ता से वर्क करती हैं, लाइक आप तीन चार मंथ बाद इनका रिज़ल्ट आना स्टार्ट होगा। सो I thought के चलो भाई और दो तीन मंथ इन्हें लेकर देखते हैं और, और देखते हैं कि ये कितना फ़ायदा देती हैं। लेकिन जब मैंने इन्हें प्रॉपर डाइट के मुताबिक मैंने ये जब tablets ली तब भी मेरा कलर डार्क होता जा रहा था। मेरा दिल भर गया था कि बस अब मैंने ये tablets नहीं लेनी, कुछ भी हो जाए मैं ये tablets नहीं लूँगी। सो मैंने इन्हें लेना बंद कर दिया। जब मैंने इन्हें लेना बंद कर दिया तो उसके एक मंथ बाद मेरा कलर वापस फेयर होना स्टार्ट हो गया, लाइक जैसा मेरा कलर पहले था वैसा हो गया। लेकिन जब मैं ये tablets ले रही थी तब मेरा कलर और डार्क हो गया था। सो, मेरी बॉडी पर तो इसने वर्क नहीं किया, लेकिन मेरे कमेंट सेक्शन में कुछ लोगों ने कमेंट्स भी की कि जो है हम भी ये tablets ले रहे हैं और कलर फेयर होने की बजाय और डार्क हो गया है।
तो आ, मैं आप सबको यही रिकमेंड करूँगी कि आप ये tablets ना लें क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। सो guys यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ कि glutathione किस एज से लेते हैं और glutathione किस पेशेंट को दी जाती है और glutathione कितनी एमजी जो है हमें लेनी चाहिए। तो सबसे पहला सवाल जो है glutathione किस पेशेंट को दी जाती है, किस बीमारी के इलाज के लिए दी जाती है। तो glutathione जो है वो कैंसर के पेशेंट को दी जाती है। खुदा न खास्ता अगर किसी को कैंसर हो जाती है तो उसे कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर्स glutathione देते हैं। सो, ये ये बात पहले मुझे पता नहीं थी। मैंने जब रिसर्च की glutathione पर कि मुझ पर ये क्यों असर नहीं कर रही, मेरा कलर क्यों dark हो रहा है, तो उसमें मुझे ये सबसे पहली बात ये पता चली, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। सो नेक्स्ट कमेंट है कि glutathione किस एज से ले सकते हैं। तो glutathione जो है आप 20 के बाद ले सकते हैं और glutathione कितनी एमजी तक ले सकते हैं, 500 mg से 1000 mg तक ले सकते हैं।
तो
सो guys ये थी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन। बाकी तो आपने glutathione पर बहुत रिसर्च की होगी, तो मैं वो बातें बार बार बताने वाली नहीं हूँ। सो, आप अगर वो जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं वहाँ पर आपको बता दूँगी। और सो, ये था मेरा एक्सपीरियंस इन tablets का। अब देखते हैं कि मेरे जो फ्रेंड्स हैं उन्होंने कमेंट्स में क्या पूछा है मुझसे और उनके कमेंट्स शामिल करते हैं। तो सबसे पहला कमेंट है मिस्टर वहाब का। उन्होंने कहा कि उन्होंने तीन मंथ ये tablets यूज़ की लेकिन उनका color fair होने के बजाय dark हो गया, like I said. So second comment mister Awais ने किया। उन्होंने कहा कि आपका कलर dark हुआ है, इसको लेने से मुझे भी फील हो रहा है, पंद्रह दिन से मेरा कलर डल लग रहा है। So thank you guys for sharing your experience. So next comment है इकरा का। उन्होंने कहा मैं ये दो मंथ से ले रही हूँ और ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा, ये tablets बिल्कुल फजूल हैं। और अब नेक्स्ट कमेंट शेयर करते हैं आरिफ का। उन्होंने कहा सिस glutathione जिस अडल्ट का वेट 50 केजी होता है या अबव होता है, अगर वो 1000 mg glutathione daily लेता है तो उन्हें बहुत जल्दी रिज़ल्ट मिलता है। सो uh, गाइस ये बात मुझे पता नहीं थी, उम्मीद है आप सबको भी अब इसकी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। सो गाइस नेक्स्ट कमेंट शामिल करते हैं हम हमारी वीडियो में। सो नेक्स्ट कमेंट है मिस्टर वहाब का। लाइक like, मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में सबसे पूछा था अगर आप लोग ये tablets लेते हैं और इन इन tablets को लेने से अगर आपका वेट गेन हुआ है तो ज़रूर बताएं। सो मिस्टर वहाब ने कमेंट की है कि यस वज़न बढ़ता है। उन्होंने ये tablets एक मंथ ट्राई की जिसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिला, लेकिन सेकंड और बाकी मंथ में इनको रिज़ल्ट नहीं मिला। शिबा अमजद ने कहा आप ही मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मैंने तीन मंथ ये tablets ट्राई की, की हैं, इसकी क्या वजह है और खाने से फेस पर और बॉडी पर भी ख़ारिश हो गई है। सो गाइज़ मैं तो यही रिकमेंड करूँगी आपको कि बिल्कुल ना लें ये tablets. और मिस्टर फैज़ान ने भी पूछा है क्या मैं ये tablets ऑर्डर करूँ या नहीं। सो, बिल्कुल ऑर्डर ना करें क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। लाइक like, मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया और मेरे साथ जिन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। सो, ये थी हमारी आज की रिव्यू वीडियो। उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी और उम्मीद है आप सब लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है गाइस। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनी स्किन का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। और गाइस प्लीज़ glutathione आप कोई अच्छी कंपनी का लें, न्यूट्रीफैक्टर वालों का बिल्कुल ना लें क्योंकि इसके साथ मेरा और दूसरे मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनका एक्सपीरियंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा। तो अल्लाह हाफिज़।